आज रास्ता बना लिया है तो कल मन्जिल भी मिल जाएगी होसलों से भरी ये कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी यही वो सोच थी जिसने रमन प्रेत कौर जी के सपनों को जान दी जिसने उन्हें कभी हताश नहीं होने दिया और समाज के लिए उनके प्रेम को और बढ़ा दिया 12 साल लंबे सफर के बाद आज रमन प्रेत कौर जी देश में ही नहीं विदेश में भी समाज के लिए किये गए अपने कार्यों के लिए जानी जाती है New York, USA, Italy यहां के चर्चित वेबसाइट में भी इनके सामाजिक कार्यों और समाज के प्रतिप्रेम को सराह जाता है वहीं World Parliament for Peace की ओर से समाज में साहित्यक और मानवता के उनके योगदान के लिए उन्हें Lifetime Achievement Noble Peace Personality Award से भी नवाजा गया 1998 में किस साल की उमर में उनकी शादी हो गए लेकिन सास के रूप में मा मिली पती के रूप में एक दोस को पाया जिनोंने उनकी आगे की पढ़ाई कराने में अपना अमूल्य योगदान दिया और उनके होस्लों को कभी कम नहीं होने दिया गरीब बच्चों के लिए उनका प्यार अपने चरम पर है जो कभी अपने आपको समात से अलग समझ कर गरीवी की चाधर ओड़े रहते थे उन्हें इनोंने अपना साथ देकर उनके सपनों को नई जान दी उनकी पढ़ाई के साथ साथ उनके साथ प्यारे से कुछ लम्हें बिताए कई गरीब बच्चियों की शाधी तक कध्यान रखा और इन सब के पीछे हमीशा से ही उनके बड़े भाई का कर्तव्य निभाते हुए कुमर दीब सिंग जी ने हमीशा साथ दिया आज भी वो साथ और प्यार बरकरार है और अपने माता पिता के आशिवाज से समाज सेवा को अपने जिम्मेदारी समझ कर निभा रहे हैं उत्राखंच खबर के लिए किशोर रावत की रिपोर्ट अजिवाज कर दो लिए भी वोर्ट